हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे कि यदि आप KVS TGT हिंदी की तैयारी कर रहे हैं और सिलेबस प्रिंट आउट करके अपने पास रखे हैं और सिलेबस को देखने के बाद आपके मन में एक सवाल उत्पन्न हो रहा है कि सिलेबस बहुत बड़ा है, इसकी तैयारी कैसे करें, किन-किन पुस्तकों को पढ़ना है, क्योंकि आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से मैं लगातार वीडियोज लेक्चर तैयार करता हूं, चाहे वो सब्जेक्टिव तौर पर हो, ऑब्जेक्टिव तौर पर हो, लेकिन कुछ विद्यार्थियों के कमेंट्स आते रहते हैं कि कौन-कौन सी पुस्तकें उनको पढ़नी है या कोई ख़ास ऐसी पुस्तक है जिसको ख़रीद कर वो पढ़ सकते हैं। तो इन्हीं सारे सवालों का जवाब देने के लिए मैं इस तरीके की वीडियोज लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूँ। मैं मेन टॉपिक पर आऊँ इससे पहले आप सभी का हार्दिक आभार व्यक्त करना चाहता हूँ कि आप लोग लगातार बड़ी संख्या में इस चैनल से जुड़ रहे हैं, जो कि न केवल मनोबल को बढ़ा रहा है बल्कि हमको काम करने के लिए प्रेरित भी कर रहा है और आप सभी का जुड़ना ही हमारा मनोबल बढ़ाना है। और मुझे भी उत्सुकता रहती है कि जब भी चैनल का रिव्यू करता हूँ कि कितने लोग जुड़े हैं, कितने लोग छोड़े भी हैं, तो एक-एक सब्सक्राइबर मुझे बिहारी के उस दोहे की तरह लगते हैं जिनका कि मोल बहुत ज़्यादा है मेरे लिए। अगर एक सब्सक्राइबर भी जुड़ता है तो बहुत खुशी होती है, अगर कोई छोड़कर भी जाता है तो दुख भी होता है। लेकिन अगले एक क्षण में हम देखते हैं कि एक के छोड़ने के बाद करीब 10 लोग जुड़ भी जाते हैं। तो ये सिलसिला लगातार चल रहा है और मेरी कोशिश है कि यूजीसी नेट, टीजीटी, पीजीटी, चाहे यूपी का हो, केवीएस का हो, और जो भी आपको टीचिंग लाइन में जॉब मिल सकता है प्रवक्ता और असिस्टेंट प्रोफेसर्स का, लगातार उसका मार्गदर्शन आप लोगों को दिया जाता रहे, तो उसको लेकर जुड़ा रहा हूँ। और इसके साथ ही जो भी बच्चे ग्रेजुएशन में हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन में हैं और पीएचडी इत्यादि की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी कई चीज़ें यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं। आप सभी लोग, अ, देखे भी होंगे और जाकर देख भी सकते हैं। तो मैं बात करूं कि केंद्रीय विद्यालय टीजीटी हिंदी का सिलेबस इतना बड़ा क्यों है। बड़ा इसलिए है कि जो भी पाठ्यक्रम में चीज़ें लगाई गई हैं, अगर सामान्य रूप से आप देखें तो लगभग 5 सालों के, ए, मैटर को आपको 2 से 3 महीने में पढ़ना है। कहने का मतलब ये है कि जब आप सिलेबस देखेंगे तो सिलेबस में साफ-साफ लिखा हुआ है कि जो बुक्स होंगी वो N C E R T, C B S E पाठ्यक्रम में जो दी गई हैं वो होंगी, और कक्षा 6वीं और 10वीं की पुस्तकों में अंतर्निहित अवधारणा संकल्पना सम्मिलित है।
तो यहाँ पर तो केवल दो कक्षाओं का उल्लेख किया गया है, छठवीं और दसवीं का। लेकिन आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, जब आप सिलेबस देखेंगे पीछे तो जिन जिन किताबों का इसमें नाम लिखा गया है वो किताबें छठवीं में हैं, सातवीं में हैं, आठवीं, नौवीं और दसवीं में लगी हुई हैं। तो अब आपके दिमाग में बैठ जाना चाहिए कि टीजीटी हिंदी की तैयारी करते समय छठवीं से लेकर दसवीं तक की जो सिलेबस में पुस्तकें लगी हैं, हालांकि सामान्य तौर पर आप देखेंगे तो छठवीं से लेकर दसवीं तक और किताबें भी लगी हैं जिनको कि सिलेबस में नहीं रखा गया है, मेन मेन किताबों को रखा गया है। और संयोग से उन किताबों को मैंने ख़रीद भी लिया है और जब किताबों को ख़रीद लिया है तो ये एक श्योरिटी आप सभी के लिए है कि इस पर लगातार वीडियो लेक्चर आते रहेंगे। वीडियो लेक्चर बनाना बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन एक विश्वसनीय कंटेंट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये एक ऐसा कंटेंट है कि इसको लेकर आप लोग परीक्षा हॉल तक भी जा सकते हैं। कहने का मतलब है कि मोबाइल ऐसी चीज़ है कि अंत तक, जब तक बहुत कड़ा बाउंडेशन ना आए कि मोबाइल यहाँ रखना है, तब तक आप अपने पास रखे ही रहते हैं। तो सेंटर तक आपके साथ कोई चीज़ जाने वाली है तो वो बुक्स नहीं है जो सिलेबस में लगी हुई हैं, बल्कि आपके हाथ में जो मोबाइल है वो जाने वाली है। तो मैं भविष्य के दृष्टिकोण से वीडियो लेक्चर बनाता हूँ कि आखिर तक आपको नॉलेज मिलता रहे, ज्ञान मिलता रहे, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ता रहे। तो इन किताबों को मुझे पढ़ना पड़ता है, अच्छा विश्वसनीय कंटेंट बनाना पड़ता है, परीक्षा के दृष्टिकोण से देखना पड़ता है। और मैं भी तो यूपी बोर्ड से पढ़ाई की थी और आप सभी के प्रेरणा के कारण मुझे सीबीएसई बोर्ड की किताबों को भी पढ़ने का मौका मिल रहा है। तो ये तो हमारे लिए प्लस पॉइंट है और आप लोगों के लिए भी प्लस पॉइंट है। जो भी बच्चे अगर एनसीईआरटी सीबीएसई बोर्ड से नहीं हैं या फिर जहाँ पर एनसीईआरटी की किताबें नहीं चलती हैं, वो अलग-अलग बोर्ड के हैं, तो उनको भी एक मौका मिल रहा है और हम लोग साथ-साथ मिलकर पढ़ रहे हैं। और मैं केवल एक मार्गदर्शक की भूमिका निभा रहा हूँ, बाकी आप लोगों को दृढ़ संकल्पित होकर पढ़ना है। तो उन किताबों की बात करूं तो सबसे पहले जो किताब लगी है बसंत भाग एक, जो कि कक्षा छठवीं की पुस्तक है और इस पर हमने वीडियो लेक्चर बना दिया है वन लाइनर नोट्स के माध्यम से और परीक्षा के दृष्टिकोण से जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको बनाया है। आगे आने वाले दिनों में इस पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आएंगे जो कि आपको काफ़ी मदद करेंगे। तो वसंत भाग एक आपके पास होनी बहुत ज़रूरी है। अच्छा, ये एन सी ई आर टी की किताबों को मैंने देखा तो इसमें मैक्सिमम 150 पेज हैं। अगर कोई ज़्यादा से ज़्यादा मोटी किताब है तो 150 पेज के आसपास में है। तो अगर आप टाइम टेबल बनाकर रोज़ निश्चित कर लेते हैं कि एक किताब हम ख़त्म करेंगे, उसको पढ़ लेंगे, तो आराम से इसको कर सकते हैं। क्योंकि आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना पड़ेगा कि जो भी पाँच सालों का सिलेबस है उसको आपको दो तीन महीने में पढ़ना है और जब तक एग्ज़ाम की डेट नहीं आती है तब तक पढ़ना ही पढ़ना है। तो इसलिए देखने में ये बड़ा लग रहा है और ये परिवर्तन है, बदलाव है, तो उसके कारण भी ये थोड़ा सा आप सभी को परेशानी में डालने वाला है। दूसरी पुस्तक है बसंत भाग दो, ठीक है, ये सातवीं कक्षा में लगी हुई है। इस पर भी हमने वीडियो लेक्चर बना दिया है और जो भी परीक्षा के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनके बारे में बात की है, तो इसको भी आप देख लीजिए, बसंत भाग दो। इसके बाद जो पुस्तक है बसंत भाग तीन है, ठीक है, और ये भी आठवीं कक्षा में लगी हुई है और ये भी लगभग एक सौ तीस बत्तीस पेज की पुस्तक है। तो पतली पतली किताबें हैं और इनके अक्षर भी मोटे मोटे हैं, ठीक है। पेज आप अगर पढ़ना बैठे हैं तो एक दो घंटे में इसको ख़त्म कर देते हैं, क्योंकि मैं भी ये निश्चित किया रहता हूँ कि इस किताब को पढ़ना है, इसके बाद नोट्स बनाना है, तब आप सभी के सामने कंटेंट को प्रस्तुत करना है, ठीक है। तो जो भी रहता है ये मेरा मौलिक चिंतन रहता है और एज ए परीक्षार्थी के दृष्टिकोण से लगता है कि मुझे खुद इस परीक्षा में बैठना है। तो ये तीन किताबें हैं बसंत नाम से, भाग एक, भाग दो, भाग तीन, टोटल दस किताबें लगी हुई हैं आपके सिलेबस के अंतर्गत। अब अगली जो पुस्तक है उसका नाम है बाल महाभारत कथा, जो कि सातवीं कक्षा में इसको पढ़ना है, बाल महाभारत। वैसे तो हम लोग महाभारत इत्यादि के बारे में पढ़ते आ रहे हैं, बचपन के दिनों से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन कुछ इसमें आ, लगे हुए हैं फैक्ट्स, चैप्टर्स, उनको पढ़ना है, जिस पर कि आगे मैं बातचीत करूंगा। इसके बाद है बाल राम कथा। राम कथा से भी हम लोग परिचित हैं, बहुत सारी चीज़ों से परिचित हैं। और बाल राम कथा क्या है, इसमें भी जो चैप्टर लगे हुए हैं इस पर भी हम वीडियो लेक्चर लेकर आएंगे और चीज़ें बहुत सारी क्लियर हो जाएंगी। तो आप लोगों को बिल्कुल घबराना नहीं है, दृढ़ संकल्पित होकर पढ़ते रहना है, अपना टाइम टेबल बनाकर पढ़ना है और मन में एक बनाकर पढ़ना है कि जो भी यहाँ पर कंटेंट दिया जा रहा है वो आपको काफ़ी मदद करने वाला है, क्योंकि हमारा तार एक दूसरे से जो जुड़ा हुआ है वो विश्वास का तार है। अगर ये तार विश्वास का नहीं होता तो मैं बहुत ही अंतर्मुखी व्यक्तित्व का रहा हूँ। जब भी विद्यार्थी जीवन में था तो मैं बहुत ज़्यादा बोलता नहीं था, लिखता था बहुत ज़्यादा, नोट्स भी खूब बनाता था। लेकिन अब इस प्रोफेशन में आना पड़ा है तो बोलना तो पड़ेगा, बिना बोलने से काम नहीं चलेगा। तो धीरे धीरे हम भी आप सभी के बहाने बहुत कुछ जानने का प्रयास किए हैं।
केवल आप ही लोग ज्ञान से लाभान्वित नहीं हो रहे हैं, मैं भी आप सभी के साथ साथ बहुत कुछ जान रहा हूँ, समझ रहा हूँ और आगे बढ़ रहा हूँ। अगली जो पुस्तक है उसका नाम है भारत की खोज। भारत की खोज सामान्य तौर पर आप सामान्य ज्ञान की किताबों में पढ़ते हुए इतना तक तो ज़रूर याद रखे होंगे कि भारत की खोज जवाहरलाल नेहरू द्वारा लिखी गई है। ये किताब अन्य किताबों की अपेक्षा थोड़ी सी मोटी है, तो देखा जाए तो इसमें कुल पेजों की संख्या अगर बात करें तो 120 है, ये भी उतनी मोटी नहीं है। तो भारत की खोज में क्या क्या है इस पर भी हम बातचीत करेंगे, तो ये आपके सिलेबस में लगी हुई है। इसके बाद है क्षितिज भाग एक। क्षितिज भाग एक जो कि नौवीं क्लास की पुस्तक है और इस पर अभी मुझे बातचीत करना है, ठीक है। इसमें काव्य खंड और गद्य खंड दोनों तरीके के चीज़ें लगी हुई हैं। इसके बाद है क्षितिज भाग दो, ये दसवीं कक्षा में आपको पढ़ना है, ठीक है। आपको तो एक परीक्षा के दृष्टिकोण से पढ़ना है, लेकिन जो सामान्य तौर पर विद्यार्थी पढ़ाई कर रहे होंगे उनके दृष्टिकोण से ये बुक है, ठीक है। क्षितिज भाग दो, तो इसमें भी हमें गद्य और पद्य दोनों लगे हुए हैं, दोनों को पढ़ना है। इसके बाद जो पुस्तक है कृतिका, कृतिका भाग एक, ठीक है, ये भी नवीं कक्षा में लगी हुई है, पतली सी पुस्तक है, चाहे तो इसको आधे घंटे में आप पढ़ सकते हैं। इसके बाद जो पुस्तक है कृतिका भाग दो, कृतिका भाग दो जो कि दसवीं कक्षा में लगी हुई पुस्तक है, ये भी बहुत पतली पुस्तक है। तो केवल पुस्तकों की संख्या आप देखेंगे तो दस है, लेकिन टोटल पेज में अगर मिलाऊं तो पाँच छः सौ पेज हो जाएंगे। तो इनको आप दस दिन अगर लगन के साथ मेहनत करते हैं तो ये कंप्लीट हो जाएंगे, कोई बहुत ज़्यादा इसमें वो नहीं है। अगर आप पढ़ लेंगे तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी आएगा कि हमने मूल टेक्स्ट को पढ़ा हुआ है, वरना आपके दिमाग में आता रहेगा कि कोई ऐसी बुक मार्केट में हो जिसको हम खरीद कर पढ़ लें। तो मेरे ख्याल से अभी तक इस तरीके की बुक्स नहीं होंगी, क्योंकि अगर नोट्स भी कोई बनाता है तो उसको कंप्लीट नहीं माना जा सकता, वो कोई व्यक्ति ही बनाता है, उसमें बहुत सारी चीज़ें छूट भी जाती हैं। हालांकि कम समय में आप रिवीजन कर सकते हैं, उसमें आ, दूसरी बात नहीं है, ठीक है। इन किताबों के अलावा आप देखेंगे तो इसमें आपको व्याकरण भी पढ़ना है, क्योंकि आपका टीजीटी का जो सिलेबस है वो दो खंडों में बटा हुआ है। खंड एक में जो है हिंदी भाषा और व्याकरण से रिलेटेड सारी चीज़ें दी गई हैं। तो इस चैनल पर आपको हिंदी भाषा और व्याकरण पर किताबों के बारे में भी चर्चा किया की गई है, और इसके अतिरिक्त आप बहुत सारे वीडियो लेक्चर हैं जो कि आपको इस सिलेबस के अनुसार मिल जाएंगे। मैं भी उनको समय-समय पर डालता रहूँगा। कुछ हमने वीडियोज अपलोड किए हैं, आपने देखा भी होगा।
एक पुस्तक और लगी हुई है, अभिव्यक्ति और माध्यम, जो कि ग्यारहवें और बारहवें की पुस्तक है। मैंने देखा कि इसमें जो खंड ख में लगा हुआ है अवबोधन तथा रचनात्मक अभिव्यक्ति, पाठबोधन लिखित रचना, ये उसी पुस्तक में सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे जो भी सिलेबस में लगे हुए हैं, तो उन पर भी हम बातचीत करें करेंगे आगे चलकर। तो लगातार यहाँ पर आप देख रहे हैं कि टीजीटी हिंदी को लेकर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरत इस बात की है दृढ़ संकल्पित होने की कि हमें इन किताबों को पढ़ लेना। अगर आप इन किताबों को नहीं खरीद पाते हैं तो वेबसाइट से जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करके जब भी आपको समय मिले आप देख भी सकते हैं। और जब यहाँ पर जो भी लेक्चर्स अपलोड किए जाएंगे उसको जोड़कर जब आप पढ़ेंगे तो आपकी तैयारी में थोड़ी सी धार आएगी उसमें और तेज़ी आएगी। ठीक है, तो मेरी तो यही कोशिश रहती है कि आपको एक दृष्टिकोण दिया जाए, मार्गदर्शन दिया जाए और आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाया जाए। कई बार क्या होता है कि हम अपने से किताबों को पढ़ते हैं लेकिन चीज़ें ठीक से समझ में नहीं आती हैं। अगर कोई बता देता है तो समझ में आ जाती हैं। यही तो एक दूसरे को जोड़ कर रखा है गुरु शिष्य परंपरा, तो इसी को अभी तक जीवित रखी है। तो अभी भी मार्गदर्शक की ज़रूरत है लोगों को। बिना मार्गदर्शक के आप किसी भी परीक्षा में सफल हों ये थोड़ा सा कठिन हो सकता है। तो टीजीटी हिंदी का जो सिलेबस है, सिलेबस देख को आपको परेशान नहीं होना है, उस पर काम करना शुरू कर देना है। सिलेबस क्यों लंबा है, क्यों बड़ा है, उसका कारण मैंने बता दिया कि आपको एक दो महीने के बीच में ही सामान्य तौर पर पाँच साल के सिलेबस को पढ़ना है। अगर कोई विद्यार्थी छठवीं से लेकर दसवीं तक जिस किताब को पढ़ता पाँच सालों में, उसको आपको दो महीने में ही पढ़ने हैं, जब तक परीक्षा की डेट नहीं आ जाती है। तो कैसे कैसे पढ़ने हैं, कौन-कौन सी किताबें लगी हैं, अब आपके दिमाग में कोई कन्फ्यूजन नहीं होगा, उन किताबों से भी परिचित हो गए और लगातार यहाँ जुड़े रहिए, आपको चीज़ें बताई जाती रहेंगी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो उम्मीद है कि आपको अब टीजीटी हिंदी को लेकर एक थोड़ी सी एनर्जी मिली होगी। आप तुरंत टाइम टेबल बनाएंगे, उस टाइम टेबल के अनुसार पढ़ना शुरू कर देंगे। तो इसी तरीके से जुड़े रहिए। आप सभी मेरे लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, आप सब हैं तो मैं हूँ। हरिशंकर परसाई की एक पंक्ति खास तौर से मुझे याद आती है कि नेता के लिए जनता का महत्व है, साधु संतों के लिए भक्तों का महत्व है और एक शिक्षक के लिए उसके छात्रों का महत्व काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखकर चलना चाहिए। मैं भी ध्यान में रखता हूँ और कोशिश करता हूँ कि ऐसी चीज़ बताई जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सरल हों, आपको कोई कठिन चीज़ ना बताई जाए और सरल भाषा में, सरल तरीके से आपको चीज़ों को बताया जाए, ताकि आप जिस भी परीक्षा में सफल होना चाहते हैं, खासतौर से अगर केंद्रीय विद्यालय टीजीटी की परीक्षा पास करना चाहते हैं तो आप आराम से उसमें सक्सेस हो जाएं और एक दिन कमेंट्स कर कर बताएं कि सर मेरा चयन इस परीक्षा में हो गया है। तो यही कुछ हमारी उम्मीदें हैं और भविष्य में, अ, ये सारी चीज़ें, अ, साकार होंगी, ऐसी कल्पना के साथ हम यहाँ पर जुड़े हैं आप सभी से। तो आप लोग लगातार बने रहिए। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।